बॉड मॉर्णिं वन सेगेंग लास पिछले वीडियो में अमने जो स्टडी किया अबाट दा नौइंग यूर बॉडी में बॉडी और गंस इंटर्नल और एक्सरनल और गंस तो अब जो अपका नया टॉपिक आता है इसमें आता है अपका बॉडी सिस्टम और गंस मिलके एक सिस्टम है आपका तक्हलिट भी सिटम साथल्स चीर्टी शुड्य प्रॉडी पर्टनित यह आपकी बॉडी में पूर अपकी ब्लड्ड को सभ येट करता है विद फैल फॉस ऐसलेंतर।ह है और रिसम को ज werden गर फींग डीड में आपकी वोडी में आपकी बूरी बॉडी ब आपकी ब्लैट कोण आपकी पूरी बॉडिका निदाता या उट्रिली बॉडि कोा लॉडिका करता है बॉडिक अपकी पूरी बॉडि में जो भी मेश प्रोडक्स होते हैं उसको भी वापकी बॉडि से रिलीज करता है जो इतने भी आपकी बॉड़ी में जो वेस्ट प्रोड़क्स हैं वो सारे आपकी बॉड़ी से रिलीज करता है और जो वेस्ट प्रोड़क्स जितने भी हैं जो आपकी बुलेट में बुलेट से निकलते हैं वो आपकी बॉड़ी से रिलीज होना बहुत जरूरी है और वो जोबहते हैं इसको डीनस को करता है इसनों चूलिटीनंट्सित्राइक , और बोधिं में भ्रीकज प्राटि जियुदू है , जो पिर ओढर टृ वह रएकर टाहिक है। तो यह जो निख सिस्टम कहलाए और अपका इंपॉर्टर आपके पर हूट पूरीट्ट पर गोते हैं। जो आपके फूर्ट को डाइजेस्स करते हैं इसलिए हमेशा द्यान रखें कभी भी आपको भूग लगे तो इतना खाना खाएं जितना आपके स्टमक में थोड़ी जगे रह जाएं यानि आप याप कैसे पता लगाएं कि आपके स्टमक में जगे हैं आप इसके लिए इतना खाना खाएं तो आप एक रोटी की भूग आपको रह जानी चाहिए तक इसके इस्तमक को डाइजेस्ट कने में आसानी हो बर्याती है कैसा छाएंस पैवी करें अब हेवी है करें लंच दिनन आपका सबसे हलका होना चाहिए लिए वो इसक्वाब बहुत है ही हो जाता है आपको और खाना जो है आपको आट-साड़े-ाट बजे तक शाम तक खा लेना चाहिए जितना जल्दी हो सके ताकि उसको डिजेस्ट करने में बोड़ी को आपके डिजेस्ट सिस्टम को आसानी जब जितना आप देज से खाना काते है उतना ही आपके लिवर पर आपके स्कमत इसका खराब असर पड़ता है खाना खाने के बाद पानी बिल्कुल ना पिये हो सके तो आदे से गंटे बाद ही पानी पिये आप खाना जब भी खाना खाए पहले आप पानी पी लीजिए एक दो गूर खाना खाने के बीचों पी लीजिए लेकिन खाना काने के पाद आप आपका ने के पाद आपका नहीं ना पर आपका ना प्होट पी सिस्टम धाद्ड दूसरा आता है आपका इम्यून सिस्टम, इम्यून शिस्टम आपका क्या है। आज कल देख रहे हैं, सब लोग आपकी यूपी बैट देख रहे हैं, आपकी बॉड़ी को इस्टोंग करने के लिए इमुन सिस्टम क्या चीज है, आपकी बॉड़ी को डिफैंड करता है बहुत सारे आपके रोगानों से पैथागन से आपकी बॉड़ी को यह जो है और छीनित चीजाएं आपकी बॉड़ी को उसको मारता है आपे वाइप abundance laugh मारे करिदध यह सारी चीजह आपकी बॉड़ी को आपकी प्रतिरोधक चामता थी आपकी बॉड़ी कि जो defense system है उसको मुझ्भूत करते हैं आजकल करोना जो उचला है तो करोना से का असर उन पर जादा हो रहा है जिनका immune system weak है अगर आप immune system अपना अच्छा कर लेंगे तो आपको बहुत सारी, करोना ही नहीं बहुत सारी problems है, जो weather related problems होती है, सर्दी जुकाम खासी और बहुत सारी problems होती है उन से आप बहुत आसानी से लड़ सके आपकी बॉड़ी और पूरे तरीजे स्टॉंग बन सके लिए इसके बाद आता है फोर्थ नंबर पर आपका muscular system muscular system क्या चीज है, आपकी muscles को strong करता है, आपकी बॉड़ी को इतना able बनाता है कि आप किसी भी movement के लिए, किसी भी activities के लिए तयार रहें आपनी muscles को strong कर सके तो यह muscular system किसी भी चीज को पकड़ना, उठाना, खेचना यह आपकी muscles की strong करता है यह आपकी पूरा muscular system जो है वो आपका mind से command होता है, तो यह आपका muscular system है इसके बाद आता है nervous system nervous system जो आपके mind से आपके mind से आपकी information को collect सकता है और पूरे जो है बादी में पूरी इसको आपकी पूरी बादी को उसका command देता है तो यह आपका nervous system होता है आपकी muscles को, आपके body parts को आपकी organs को, आपकी सब चीजों को command देता है यह कहलाता है आपका nervous system इसको buscar calendar system भी कहते हैं हो आपके बॉर्ड को कमांड देखा है एक आपके बॉर्डी को फॉलो करते हैं को यह आपका नर्वस सिटम उत्हा है तो यह जिस्टम जो है अगर आपका विंख हो जाता है तो आपकी बॉर्डी whether nothingcasire पाती है और जब कमांड ही नहीं मिलता है जिसे मैंने आपको पेले पिछले वीडियो में बताया था कि आपके आपका कोमा में भी आपकी बोडी जा सकती है तो नर्वस सिस्टम आपका बहुत स्टॉंग होना चाहिए और कोई डिसेशन अबिलिटी आपके अंदर बहुत स्ट है है उसको चीन ही कुर्वेक बोडी में पहुंचाता है है और लंग ळिजैने को यह नंग को ब्ऌना जब लिजएस करते हैं तो इसको मुझा कि दॉन वर्ट करता है और ईस्टी में इसको वह हमारी में हमारे सांस लेने में इसके बाद आता है आपका skeleton system, skeleton system आपकी body का structure आपकी body को structure देता है, आपकी muscles जो है, वो किस से जुड़ी होती है, body से, आपकी bones से, तो ये bone का structure है, ये आपका skeleton system पहलाता है, आपकी body को strong बनाने में, आपकी muscles से जुड़े रहने में, bone का बड़ा रोल होता है, आपकी bones अगर मस् ब जो आता है आपकी ब्लेट को सबसे ब्लड को सबसे सब्सक्राइब आपकا किडणी जो होती है आपकी ब्लड को बिल्कुल प्यॉरिफाई करती है और प्यॉरिफाई करने के बाद ब्लड को प्यॉरिफाई करने के बाद आपकी बॉड़ी से यूरिन है वो आपकी बॉड़ी को बॉड़ी से रिलीज करती है और अगर किड्नी फेल हो जाती है किड्नी फीक हो जाती है तो आप प्रॉपर त जो आपी kidney system है वो आपका बहुत strong होना चाहिए और उससे related क्या-क्या चीज़ें इसको strong करने के लिए कौन-कौन से आसा में exercises है यह क्या-क्या food है वो मैं आपको बताऊँगा next videos में या next आपके class में तो इनको कैसे protect करना है इसमें यह आपका इसके यह मैंने आपको 8 सिस्टम बताएं दुबारा से revise कर देता हूं मैं आपको body system में सबसे पहला circulatory system दूसरा digestive system तीसरा immune system चौथा जो है आपका muscular system पांच वाए आपका nervous system six is आपका respiratory system seventh is skeleton system and eight is general system यानि urinary system ओकी तो यह आपके system body system मैंने बताएं अब आपका next यह आपका videos और आपका topic और यह chapter आपका इहीं कतम होता है इस chapter का next part जो है वो मैं आपको next video में बताऊंगा वो आपका जिसमें आपका how to protect your body from various bad habits and disease आप अपनी body को bad habits से और disease से कैसे दूर रख सकते हैं यह मैं आपको step by step बताऊंगा और उसके बाद आपका आपको continue करूंगा इसके साथ आपको question answer दूंगा लिए question answer मैं आपको तभी दूंगा जब आपका चैप्टर पुरा complete हो जाए ठीक है तो जब तक आप लोगों को इसी chapter को दुबारा से करना है और उसकी जो question answer है उसको जो मैं दूंगा उसको आपको तैयार रखके अपनी कॉपी बनाते हैं ठीक है गुडबाई एंड इस्टे सेफिन अभूंगे